हेलो नमस्कार कैसे हैं आप सभी बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आप सोच रहे होंगे कि यह टॉपिक कहा से उठा के लाते हो आप यह टॉपिक मुझे आपके द्वारा मिलते हैं अभी मैंने कल एक सेशन लिया था तो यह मैं आपको रियल स्टोरी बता रहा हूं दोनो प्रेम में होते हैं लेकिन इधर यह तो लड़के की शादी हो जाती है यह लड़की की शादी होगई जैसे मेरे पास केस आए था मैं आपको रियल स्टोरी बताता हूं उसमें ऐसा हुआ कि एक लड़की का मेरे पास बॉल आ था बोले सर हम दोनों एक दूसरे से प्र मेरी शादी तो हो गई है लेकिन मेरी और मेरी वाइफ के बंती नहीं है और मैं प्यार तुझसे ही करता हूं है ना तो एक सेकंड लिए इसको मैं तुरह सही करता हूं तो उसने कहा कि मेरे और मेरे पत्नी के बंती नहीं है मतलब हमारे बात वेसी नहीं होती है मैं प्यार तु अच्छा प्यार करने वाला लड़का होता मतलब वह वास्तों में अगर उस लड़की से प्यार करता तो वह उससे बात continue रखता क्योंकि जब हम मन इधर लगा हुआ है तो अगर वह लड़का समझदार होता तो जब उसकी शादी हो चुकी है तो वह उसको उसके हाल पे छोड़ देता कि भई तू तेरे इसाब से मतलब अब तेरा भविश्य देखा आगे वह उसकी खुशी चाता लेकिन लड़के ने क्या करा उसको कॉल क साल निकाल दिये चार से पांच साल निकाल दिये अब उस लड़की को यह समझ नहीं आ रहा है कि मेरा भविश्य क्या है मतलब अब उसने का एक सर आज मेरी जो उम्र है वो 32 हो गई है और मेरे इतने रिष्टे आये लेकिन मैंने सब को मना कर दिया जितने भी रिष्टे आय करो तो उसने का है कि सर वो लड़का बोल रहा है कि मतलब वो मुझसे बात करता है मतलब continue और उस लड़के के मतलब बच्चे भी हो गए है ना मतलब इतना टाइम हो गया ना 5-6 साल बच्चे भी हो गए लेकिन वो बोल रहा है कि मेरी वाइफ से मेरी बनती नहीं मैं प्यार तो यहां पर आप यह बात समझें कि अगर ऐसा case होता है तो आपका भी अपना एक भविश्य है अगर शादी हो गई तो उसे छोड़ो और अब अपनी जो देखो जो हो गया उसको लेके बैठने से कुछ नहीं होगा मैंने एक वीडियो बनाए था कि आप जब हम कार चलाते है तो उसमें जो एक आईना होता है जिसमें हम पीछे देखते हैं तो उसमें पीछे लेके नहीं बेठे रहेंगे हम पीछे केवल थोड़ सी देर देखते हैं एक अनुभव लेने के लिए तो पीछे के अनुभव से सीखो और हमको हमाई लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए क क्योंकि मैंने आपको क्या बोला अभी थोड़ा सर्दी जुगाम हो रहा है अभी मैं गुमने गया था ना तो इधर उधर 15-20 दिन हो गए अलग-अलग जगे का पानी पीने माया है उससे तो मैंने आपको क्या बोला है कि अगर वो लड़का वास्तों में उससे प्रेम करता इ मुझसे लगा रहेगा और यह अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाईगी इसलिए आप ध्यान रखे कि अगर आपका जो साथी है वो सही आदमी है तो वो आपसे बात continue नहीं करेगा वो आपको कैसे भी करके छोड़ देगा ताकि आप अब मेरा इधर देखो उस मैं बोल दिया कि मेरी पतनी से बात्चित वेशी नहीं होती है मैं प्यार तुछ से करता हूँ तो इस चीच का क्या भविश्या आगे तो इस चीच को आपको समझना होगा सही समय पर क्योंकि धिरे धिरे अगर ऐसे एक साल दो साल पांच साल निकल गए तो फिर आगे बहु है उसके भी है या मेरी मेरे दोस्त के भी है सबके गल्फ्रेंड है तो एक काम करता हूँ मैं ही बना लेता हूँ तो आजकल क्या बनाया जादा जाता है पहले क्या होता था प्यार है ना प्यार किया नहीं जाता हो जाता है लेकिन आजकल क्या है आजकल किया जाता है किस से क आएगा और सामने आले को भी ऐसा लगए कि मेरा सच्चा प्यार है तो थोड़ा सा अपना भविष्य भी देखो यह ना वह देखना ज्यादा ज़रूरी है मतलब आप दिल का यूज करो लेकिन साथ साथ में दिमाग का यूज करना भी ज़रूरी है नहीं तो ऐसा नहीं हो कि पता चले कि आप उसी व्यक्ति के पीछे पड़े ही है ना उसकी बातों में आई रहे हैं और धिरे-धिरे इधर आपका भी समय निकल गया है क्योंकि आपकी भी अपनी लाइफ है उसकी लाइफ अगर सेट होगी तो आपको भी कहीं ने कहीं अपनी लाइफ की तरफ ध्यान मुझे प्यारी करता हूं तो पर इसका क्या अर्थ है आगे भविश्य क्या है बस दिख रहा है कि एक गहराख हुआ है और उसमें जाके चलांग लगानी आपकी क्या राया है मुझे बतायेगा इस बारे में क्योंकि सबकी राय अलग अलग होती है मैंले तो अपना एक बता का कोर्स है वो अभी हम 15 से शुरू करेंगे कभी 15 से अगर नहीं हो पाया तो उसको 20 तारिक से शुरू करेंगे ठीक है description में आपको link दिया आप join कर लिजिएगा okay everyone so मिलते है next video में मुझे comment करके बताइएगा कि इस बारे में आपकी क्या रहा है ठीक है thank you thank you so much